मैं भारत को भारती अताकी मानिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूं इसी मेथी दाने से और भी एक रोख चीप होता है वो रोख क्या है रख्ट के अंदर अभी थोड़ी गेर पहले में बात करना था न कॉलस्ट्रॉल बल गया हो तो इसी मेथी के दाने की ताकत है जो कॉलस्ट्रॉल को कम करता है माने आपने बहुत दिन डालडा खाया है और बहुत दिन सोयावीन तेल खाया और बहुत दिन रिफाइन तेल खाया तो थोड़े दिन मेथी का दाना खा लो तो आगे की विन्दी की ठीच रहे है जितने दुश्परिणाम हुए है डालडा खाने से, रिफाइन तेल खाने से, उन सब को बाहर निकालने की ताकित इसमें है मैथी के डाले में र्ट के अंदर क्ॉलेस्ट्रॉल, जो खराब क्सूल है जिसको NDL कैते हैं दिल काते हैं उसको कम करने की सब्दसे ज्यादा शक्ती मैथी के डाले में है तो मैथी गयादाना उस रोगम का आता है कोलेस्टोल आप समझते हैं ये वही बीमारी है जिससे हिर्वे अधात आता ये वही बीमारी है जिससे डाइबेटीज होती है तो मेती का दाना इसमें भी चलता है खाने का तरीका मैंने बता दिया एक चमच राप को एक गिलास पाने में डालिए पीछे से मेती दाना चवा चवा के खाने